अगर आप एसएससी, रेलवे और बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं तो सुपर कोचिंग आपके लिए लेकर आया एक धमाकेदार फ्लैश सेल, जहां पर आपको मिलेगा 30 प्लस 20% का डिस्काउंट और ये सेल वैलिड है 18 और 19 नवंबर को। तो जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाइए।
Hi guys, good morning everyone. How are you? Good morning people, welcome back to Testbook Super Coaching. My name is Ananya. तो शुरू करें आज का क्लास। तो ये जो क्लास है guys, this is your the Hindu editorial. Editorial के साथ साथ, मतलब एडिटोरियल से ही आपकी बहुत सारी चीज़ें आप सीखते हो। ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, वोकैबुलरी, तीनों चीज़ें ही एडिटोरियल, एडिटोरियल के थ्रू आपकी प्रिपेयर होती हैं, ठीक है। प्लस सेशन के इस फर्स्ट हाफ में हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करते हैं वोकैबुलरी के, क्योंकि सिर्फ एडिटोरियल पढ़ लेने से काम नहीं चलता, हमें एडिटोरियल के साथ साथ खुद को रेगुलर बनाना होता है वोकैबुलरी में। और इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम वोकैबुलरी डेली बेसिस पे पढ़ें, अदरवाइज वो हमारे किसी भी एग्जाम के लिए हमको लंबे समय तक याद नहीं रहती हैं, ठीक है। बस इसीलिए हम आपके लिए एक डेली शो लेकर आए हैं जिसमें हम डेली बेसिस पे आपको वोकैबुलरी प्रिपेयर करवाते हैं। That's, this is the show, ठीक है। तो एक बार सब लोग मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में कि मेरी ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं, और ऑडियो वीडियो अगर क्लियर है तो लाइक बटन पे क्लिक कर दीजिए जिससे आपकी अटेंडेंस मार्क हो जाए, और अटेंडेंस मार्क करने के साथ साथ सेशन को शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। Akash, that's cool, that's great. चलिए बढ़िया। आप लोगों को यार चीज़ें पढ़ाई ही इस तरीके से जाती हैं कि आप लोग के पेपर, मतलब कुछ इधर उधर का आप लोग को नहीं पढ़ाया जाता, एग्जैक्टली उस तरीके की चीज़ें मैं आपको पढ़ाती हूँ कि आपके पेपर में पूछी जाएं, है ना। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो you can literally rely on the sessions, ठीक है। चलिए इंग्लिश के लिए तो मैं आपकी इसलिए गारंटी लेती हूँ कि इंग्लिश में तो कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली है अगर आप मुझसे यहाँ पे प्रिपरेशन कर रहे हो तो मेरे थ्रू, ठीक है। तो ये है गाइस टेलीग्राम ग्रुप का नाम, जो लोग फर्स्ट टाइम आए हैं ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि पीडीएफ वगैरह टेलीग्राम पे मिलती है और टेलीग्राम के थ्रू आप ना रिविजन कर पाते हो, ठीक है।
टेलीग्राम के थ्रू आप लोग रिवीजन कर पाते हो। यहाँ पर यार मैं लिंक शेयर तो कर दे रही हूँ टेलीग्राम का, अब बाकी लोग देख लेना कि लिंक वर्क करता है कि नहीं। I am trying to share. Idioms भी शेयर सेम आए थे। चलिए गाइज, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि आज आखिरी दिन है। बेसिकली 18 19 दो दिन के लिए आपकी एक फ्लैश सेल लाई गई है। मतलब जो सुपर कोचिंग आपको 4000 में मिलती है वो सुपर कोचिंग आपको सिर्फ 1200 में मिल रही है। एसएससी, बैंक और रेलवेज, इन तीनों की कोचिंग 6 महीने का कंबाइंड पैक आपको मिल रहा है 1206 रुपीज में, अगर आप एक कोड यूज करें। इंडिया के बड़े बड़े मेंटोर से, बड़े बड़े टीचर्स से पढ़ने का मौका, और समझ लीजिए अपनी तैयारी को ना एक नई डायरेक्शन, एक नया बोलते ना आयाम देने का समय है ये। कोड आप यूज कर सकते हो, मेरा नाम ANANYA, ठीक है। इस कोड को यूज करते ही आपका जो पैक था ना थ्री ट्रिपल एट का, वो आपको 1206 का मिल जाएगा। मेक श्योर कि आपके पास एक ऐसा सोर्स है, मतलब आप कहीं से भी तैयारी कर रहे हो, दैट्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी। लेकिन अगर आपके पास एक ऐसा सोर्स है ना जहाँ पे आपको सारे मॉक्स एक जगह मिल रहे हैं, नोट्स एक जगह मिल रहे हैं, टॉप टीचर्स मिल रहे हैं, तो मतलब just don't leave it all, है ना, don't leave it at all, क्योंकि ये सोर्स आपके लिए इस समय के लिए बहुत क्रूशियल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि टाइम की इस टाइम बहुत वैल्यू है। पेपर आपको पता है सीजीएल का आ चुका है, स्टेनो का चल रहा है, जीडी, सीपीओ, मतलब इतने सारे पेपर्स हैं और मौका और टाइम बहुत कम है, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं एडिटोरियल में फीफा वर्ल्ड कप की। All eyes on Qatar on 2022 FIFA world cup. कहाँ होने वाला है? कतर में होने वाला है। आपको पता है कितने सारे फैंस हैं फुटबॉल के, है ना। मुझे लगता है जितने क्रिकेट के नहीं हैं, आई थिंक उससे ज्यादा वर्ल्ड में फुटबॉल के फैंस हैं। तो शुरू होने वाला है फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है। चलिए देखेंगे, चलिए चलिए हम चलते हैं आपके पहले किसके ऊपर, पहले सवाल के ऊपर। आइए जरा, छह मंथ में तो इंट्रोडक्शन भी नहीं होता चैप्टर का, फिर कंप्लीट कोर्स कैसे होगा? रवि बेटा, आपने टारगेट क्या पाँच छह साल का ले रखा है कि एक एग्जाम की तैयारी आप पाँच छह साल करोगे? हाँ, और अगर ये टारगेट ले रखा है तो बेटा आप लाइफ में बहुत पिछड़ने वाले हो। रवि सिंह के मैम छह महीने तो इंट्रोडक्शन में नहीं लगते हैं, छह महीने में कोर्स कैसे पूरा होगा? लल्ला, एक एग्जाम देने के लिए सबसे जो सटीक समय होता है प्रिपरेशन का वो सिक्स मंथ्स होता है। अगर आप सोच रहे हो कि तीन चार साल प्रिपरेशन करके एक बार एग्जाम दोगे तो शायद आप बहुत गलत, बहुत गलत जा रहे हो। इस चीज को एक ट्रिगर वार्निंग की तरह लेना, बहुत गलत लाइफ में जा रहे हो, इतना समय नहीं है आपके पास, बुढ़ा जाओगे एग्जाम देते देते, पहला एग्जाम दे पाओगे तब जाके, ठीक है। तो ये पाँच छह साल लेकर मत चलिए, छह महीने का time is sufficient for giving one examination. चलिए देखते हैं यहाँ पे एक वर्ड है सॉगी, देखो आपसे पूछ क्या रहा है, सॉगी बताइएगा, एंटोनिम पूछ रहा है सॉगी का, जल्दी जल्दी से। Let's see, पढ़ाने का तरीका होता है यार, पढ़ने और पढ़ाने का। लोग लिटरली पाँच छह साल बैठे रह जाते हैं बुढ़ापे में, बाल सब पक गए हैं, बैठे हैं, भैया एसएससी नहीं क्लियर हो रहा है, एक पेपर नहीं क्लियर हो रहा है। क्यों नहीं क्लियर होता है? क्योंकि उनकी स्ट्रैटेजीज ऐसी हैं, उन्होंने दिमाग में बना रखा है कि भाई अभी तो पाँच छह साल है ना, लग के पढ़ेंगे, और उस उतने टाइम में दिमाग ही हट जाता है पढ़ाई से। ठीक है, ये चीजें दिमाग में रखो कि पढ़ने के लिखने की भी दिमाग लगने की भी एक वो होती है। पर्दे घिसते रहोगे सालों तक कमरे में बैठ के तो दिमाग भी लगना बंद हो जाता है पढ़ाई में। चलिए बताइए, सॉगी का मतलब क्या होता है? बहुत ही वेट है ना, बहुत ही गीला सा सॉफ्ट सी चीज है ना। आप किसी चीज को भिगो देते हो पानी में तो वो फूल जाती है, सॉगी बन जाती है, सील जाती है, सॉगी बन जाती है। So it's wet and soft, wet and soft. इसका उल्टा क्या हो जाएगा? ड्राई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है, डन, चलें आगे, लेट्स गो। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन इज आप, अगला सवाल है frail, F R A I L, frail. Answer बताइए जल्दी से सारे लोग, जल्दी जल्दी से, come on people. F R A I L, weak, fancy, robust, elaborate. Weak, fancy, robust, elaborate. एकदम स्पीड में आंसर दीजिए, पूछ क्या रहा है। और सब एक बार फटाफट से जाके सेशन को जरा लाइक करके आ जाओ, जितने लोग यहां पर आ चुके हो। फ्रेल इस बड़ा कमजोर सा इंसान, ये इंसान कमजोर है, ठीक है। और आपसे पूछ रहा है इसी का क्या, इसी का एंटोनिम, मतलब उल्टा। कमजोर का उल्टा मजबूत, मजबूत होता है तो रोबस्ट हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर थ्री। रोबस्ट का ही तो मतलब होता है बहुत तगड़ा हट्टा कट्टा इंसान, है ना। चलिए नेक्स्ट कह रहा है शिवालरस, आंसर दीजिएगा। शिवालरस, इंडिग्नेंट, वेलिएंट, काउवर्डली या फिर annoyed. What's the right answer? सब लोग बताइए। शिवालरस, देखिए जरा मतलब आपको पता है कि नहीं शिवालरस का। आपने देखा होगा कुछ मेन ऐसे होते हैं जो मतलब बहुत फ्रैंक होते हैं वुमेन को लेकर, उनसे बात करने में, है ना, उनसे बातचीत करने में या फिर उनसे कुछ भी पूछने में, they are super frank and super, you can say, थोड़ा सा कहते हैं ना कि फियरलेस होते हैं वुमेन को लेकर। ऐसे वुमेन के, ऐसे मेन के लिए यूज होता है वर्ड शिवालरस। थोड़े से करेजियस हैं इन केस ऑफ वुमेन, है ना। और इसका जस्ट उल्टा क्या हो जाएगा इसीलिए काउवर्डली। और कुछ होते हैं बिल्कुल डरपोक टाइप के, शाय, है ना, वुमेन से बात करने में ही शर्म आती है, तो क्या हो जाएगा, काउवर्डली हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बन रहा है, ठीक है, वेलिएंट का भी मतलब क्या होता है? हिम्मत वाला, है ना। और इंडिग्नेंट का मतलब क्या होता है? आप सभी को पता होना चाहिए। इंडिग्नेंट जिसके मन में क्या होती है चीजों को लेकर, नफरत, गुस्सा है, इंडिग्नेंट है। अनॉयड इज परेशान, चिंतित। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा। क्वेश्चन क्या है? Fatigue, warmth, tiredness, lightness, energy. Fatigue, बताइए बताइए क्या लग रहा है? टायर्डनेस लग रहा है। अच्छा, fatigue, F A T I G U E, fatigue, tiredness. अच्छा, एकदम भयानक थकान, that is fatigue. थक के चूर हो जाना, परेशान हो जाना, बस इसी को हम फैटिग बोलते हैं। और आपसे पूछ रहा है कि बेटा फैटिग का सिनोनिम बताइए, तो टायर्डनेस ही तो दोगे, और क्या, टायर्डनेस ही दोगे, ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, कल्पेबल। कल्पेबल देखो तो जरा पूछ क्या रहा है आपसे कल्पेबल का। इनोसेंट, ऑफेंसिव, डिसअग्रीएबल या फिर reserved. What's the right answer? Innocent. Direction देखने के बाद ही आंसर दीजिएगा, बस इतना ही हम कहेंगे, बाकी तो समझदार बहुत हैं आप लोग। कल्पेबल का एंटोनिम, कल्पेबल कल्प्रिट से बन रहा है ना, कल्प्रिट और कल्पेबल, तो जो मतलब कोई क्राइम कर सके, जिसके अंदर टेंडेंसी है किसी क्राइम को करने की, वो इंसान कल्पेबल है। मतलब जो क्राइम, जो कल्प्रिट बन सके, है ना, जिसके ऊपर आरोप लगाया जा सके, वो इंसान कल्पेबल कहलाता है। ठीक है, अब आपसे यहाँ पर क्या पूछ रहा है देखिएगा जरा सब लोग। आपसे पूछ रहा था इसका एंटोनिम, तो इसका एंटोनिम क्या हो गया? इनोसेंट। इनोसेंट मासूम इंसान है जिसके ऊपर कोई शक नहीं करता, जिसके ऊपर कोई आरोप नहीं लगाया जाता। ठीक है, तो सीधा सीधा आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे क्या? इनोसेंट। ऑफेंसिव, जिसने कोई क्राइम किया हो, है ना, खराब लगने वाली चीज ऑफेंसिव होती है। डिसअग्रीएबल, जिस पे अग्री ना किया जा सके। रिजर्व्ड, जो बहुत कम बोले, रिजर्व्ड है। और बुक्ड चीज जो है उसको भी हम रिजर्व्ड कहते हैं कि the seat is reserved for me. ठीक, चलिए ऑडेसिटी, राधा कृष्णा प्रियांशी बताइए जरा, ऑडेसिटी किसको कहते हो आप? ऑडेसिटी जल्दी जल्दी से बताओ, किस चीज को कहते हो आप ऑडेसिटी? मतलब हिम्मत, और वो भी गलत काम करने की, इसको ऑडेसिटी बोला जाता है, है ना। गलत काम करने की जो हिम्मत होती है उसको ऑडेसिटी हम कहते हैं। लोग कह रहे हैं इसका सिनोनिम ऑथेंटिसिटी होगा, इसका सिनोनिम इंडोलेंस। चलिए, आधे लोग ऑथेंटिसिटी बता रहे हैं, आधे लोग इंडोलेंस इंडोलेंस बता रहे हैं।
क्या ऑथेंटिक का मीनिंग ऑडेसिटी के आसपास भी भटक रहा है? हम्म, बताओ भाई ऑथेंटिसिटी वाले, ऑथेंटिक का मीनिंग क्या ऑडेसिटी के आसपास भी भटक रहा है? मुझे तो क्योंकि आसपास भी नहीं दिख रहा, कहाँ से सिनोनिम हो गया भैया? ऑथेंटिक का मतलब जेन्युइन चीज, रियल चीज, और ये इंसान हिम्मत है, दुष्टता जो इंसान करता है बड़ी हिम्मत होती है। होते थे ना क्लास में कुछ ऐसे बच्चे को तो टीचर पे ही चौक फेंक के दे रहे हैं, टीचर को मुंह पलट के जवाब दे रहे हैं, तो उनके अंदर ऑडेसिटी होती थी, इस काम को करने की हिम्मत होती थी, ठीक है। तो ये जो हिम्मत होती है गलत काम करने की, दैट इज ऑडेसिटी। और इंडोलेंस का भी मतलब होता है क्या? दुष्टता, इमोरालिटी। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? Indolence is the right answer, ठीक है, क्लियर? ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके, एक सेकेंड एक सेकेंड, गलत मैंने बता दिया, सॉरी, वही मुझे लग रहा था। इंडोलेंस, इंडोलेंस और इंसोलेंस में कंफ्यूजन है। इंडोलेंस होती है इनएक्टिविटी, इंसोलेंस होता है दुष्टता, ठीक है। इंडोलेंस है आपकी लेजीनेस, है ना, ये होती है लेजीनेस। इंसोलेंस होती है दुष्टता, इंसान दुष्टता पे उतरा है, गलत काम कर रहा है, तो इट्स बेसिकली इंसोलेंस। हाँ जी, ठीक है, बाकी सारे वर्ड्स तो क्लियर है। ग्रज का मतलब क्या होता है? नफरत अपने अंदर जो आप लेके रखते हो, हेट्रेड, दैट इज ग्रज। और ऑथेंटिसिटी का तो मतलब पता है, the state of being authentic, real, ठीक है, यस यस, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल है आपके सामने ब्रिटल, ये तो इजीली आंसर कर लोगे। एल्योरिंग, एडामेंट, फ्रेल या फिर enduring, what's the right answer? जल्दी से देखिए। ब्रिटल, ब्रिटल का मतलब नाजुक, ब्रिटल इज नाजुक, ग्लास इज ब्रिटल, है ना, फीलिंग्स और हार्ट इज ऑल्सो ब्रिटल, है ना, लोगों का दिल भी तो नाजुक होता है। सो ब्रिटल इज नाजुक। अब आपसे पूछ रहा है सिनोनिम। अल्योरिंग का मतलब जो चीज आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करे, समोसे एंड जलेबियां इन मॉर्निंग आर अल्योरिंग, खैर छोड़िए, ठीक। अडामेंट कौन होता है? जो अपनी बात पे अड़ा रहता है, बहुत ही फर्म इंसान, ठीक। फ्रेल अगेन बहुत ही कमजोर और वीक। इंड्योरिंग का मतलब जो चीज इंड्योर कर ले, जो चीज चल जाए, तो इंड्योरिंग का इस, तो इसका उल्टा है। ब्रिटल का एंटोनिम है इंड्योरिंग और फ्रेल है synonym, so option number three is the right answer. कोई डाउट किसी को इसमें? जल्दी से बताओ स्पीड में, कोई डाउट? चले आगे, लेट्स गो। सुनाते रहिए अपनी बात, सुनाते रहो कमेंट सेक्शन में। फिर एक वर्ड है बैरबेरिक। बैरबेरिक का आंसर कौन हमें दे पाएगा, जरा बताइए तो। बैरबेरिक सोच समझ के दीजिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। सीरीन, प्रिमिटिव, सोफिस्टिकेटेड, प्रोडिगल।
प्रिमिटिव, अच्छा प्रिमिटिव, प्रिमिटिव, अच्छा अब सुनना, बैरबरिक होता कौन है? बैरबरिक एक बहुत ही अनसिविलाइज्ड पर्सन होता है जिसको चीजों की तमीज नहीं होती है, ठीक है। तो बैरबरिक है कौन? Uncivilised, mannerless, uncivilised person, mannerless person. Serene का मतलब बहुत ही पीसफुल सा एटमॉस्फेयर हो रखा है, ठीक है। प्रिमिटिव चीज होती है बहुत ही बेसिक सी चीज जहां पर कोई लाविशनेस नहीं है, है ना, बिल्कुल बेसिक है, नॉर्मल सी चीज है, तो वो प्रिमिटिव है। फॉर एग्जाम्पल आप कहीं होटल गए हो स्टे करने के लिए, there is a lavish room, luxury room and a primitive room. Primitive सबसे बेसिक वाला जहां पे नॉर्मल सा बस एक बेड मिलेगा आपको और एक वॉशरूम मिलेगा, दैट्स इट। प्रिमिटिव रूम होता है बिल्कुल बेसिक सा, और लैविश रूम में you can get a lot of things, बहुत सी चीजें आपको मिलती हैं। तो सोफिस्टिकेटेड का मतलब सोफिस्टिकेटेड बारबरिक का उल्टा हो गया। मैनरफुल जहां पे बहुत सारी मैनर, मैनर मतलब मैनर्स हो, मॉरल्स हो, ठीक है। और प्रोडिगल होता है जो खर्चे एकदम धड़ल्ले से करता है, एक्स्ट्रावेगेंट पर्सन, खर्चीला इंसान। तो आंसर क्या लग रहा है? आंसर लग रहा है ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। Option number two is the right answer. Antonym पूछ रहा है क्या? सिनोनिम पूछ रहा है यार, प्रिमिटिव होगा ऑप्शन नंबर टू। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज आप। क्वेश्चन क्या कहता है देखो जरा, जल्दी से बताइए। सेशन को यार सारे एक बार अच्छा लग रहा है ना तो सब जाइए सेशन को जरा लाइक करके आइए फटाफट से। सुबह सुबह तो हम शेयर करने को कहेंगे भी नहीं वैसे, अब ये आप लोग के ऊपर है करना चाहो कि नहीं, but just go and click on the like button as well. फिर आंसर बताइए इस क्वेश्चन का। <laughs> क्या बता रहे हो यार, क्या बता रहे हो? ये भी तो वर्ड होता है, एक्सेंट भी तो वर्ड होता है, मतलब कोई इंसान किस तरीके से किस चीज को प्रोनाउंस कर रहा है, द डिस्टिंक्ट प्रोनाउंसिएशन है ना। बिहार वालों की एक्सेंट अलग होती है, यूपी वालों की अलग होती है, मराठाओं की अलग होती है, एक्सेंट होती है लोगों की। आप लोगों के एक्सेंट से बता सकते हो वो कहाँ से बिलोंग करता है। Exactly Surabhi, very good, answer सही दिया है अभिषेक, बट स्पेलिंग गलत लिख दी है। बेंथॉस की स्पेलिंग क्या होती है? B E N T H O S, benthos, जो बिल्कुल बेस पे है ना, वाटर लेवल पे या बिल्कुल बेस पे जो आपके फ्लोरा फौना पाए जाते हैं, सेडिमेंट्स पाए जाते हैं, उसको बेंथॉस बोला जाता है, बिल्कुल पानी की एकदम बेस लेवल पे, ठीक है, दैट इज बेंथॉस, राइट। चलो नेक्स्ट देखो जरा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? योर अबाया, एरियल या फिर बेंच, बताइए जरा आंसर। सब लोग, सब लोग जल्दी जल्दी से।
जल्दी से। देखा क्या है? बेंच की स्पेलिंग होती है B E N C H, obviously B E N C H bench होता है। Option number four is the right answer. कोई डाउट इसमें किसी को? ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वाइसाज, ट्रबल, ट्रेबल, ट्रॉलप। जल्दी से। हम्म, बिल्कुल सही है। नहीं Abhishek, your answer is right. Surabhi no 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 no. Treble भी वर्ड होता है। ट्रेबल मतलब सीरीज में तीन इवेंट्स या तीन विक्ट्रीज ट्रेबल कहलाती है, तो ट्रेबल इज एब्सोल्युटली राइट। चलिए बाकी बाकी लोग आंसर दीजिएगा। आबया जहां तक मुझे पता है यार, it's an, it's a garment. जहां तक गारमेंट होता है जो मुस्लिम वुमेन पहनती है ना, बड़ा सा आगे बड़ी सी स्लीव्स होती हैं, that is abaya. Trollop is absolutely right. The spelling of trollop, T R O L L O P, that is trollop. ये होती है ट्रॉलप की स्पेलिंग। आई बात समझ में, है ना? It's a, it's an offensive word for women, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब बताओ जरा, क्या बेहतरीन वर्ड्स हैं यार, आंसर दीजिए फटाफट से, जल्दी, कम ऑन। यस, ग्रिडल, अच्छा, हम्म, गर्डल, गर्डल बिल्कुल सही है यार। बेसिकली ये भी एक तरीके का आउटफिट नहीं, मैं आउटफिट के नीचे वैसे विमेन पहनती है, होता है ऐसा कुछ वर्ड है ना, गर्डल देखा है मैंने, कोई आउटफिट टाइप का होता है ये, अक्सर women wear it inside their dress, ठीक है, तो ऐसा वर्ड है हमारे पास। एच यू आर के, मतलब मुझे ऐसा किसी वर्ड का मीनिंग नहीं पता है एच यू आर के क्या होता है, I just don't know. There is a word जिसके बारे में मैंने सुना है, हार्क। हार्क का मतलब होता है टू लिसन समबडी, किसी को सुनना, So I will consider option number two. It's hark. Hark जैसा कोई वर्ड नहीं होता, मुझे नहीं पता कि ऐसा कोई वर्ड है। एच ए आर के हार्क। ठीक है, चले आगे, let's go next question. G I R D L E चाहो तो सर्च कर लेना, इमेजेस देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा क्या होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बताइए जरा, क्या कर रहे हो ये? एक बार सारे लोग जाके जरा यार सेशन को लाइक करिए, फिर बताइए। ऑडियो से रिलेटेड भी होता है बियर्ड बाइकर ट्रेबल, ऑडियो से रिलेटेड भी है ये। क्या बात है, शाबाश। चलो इसका तो पहली बार में सही आंसर आ गया। क्रेसेंट की स्पेलिंग क्या होती है? Exactly crescent of the moon, है ना, ये जो इस टाइप का जो शेप है वो मून का, दैट इज क्रेसेंट, है ना। तो C R E S C N T, C R E S C E N T, that is crescent. कोई दिक्कत इसमें किसी को? C R E S C E N T crescent होता है, एब्सोल्युटली राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए जरा और बताइए इसका आंसर सब लोग। वेरी गुड। ब्रेड नहीं, अच्छा लोग कह रहे हैं बीजेट को कि मैम बजट कर दीजिए। बजट वर्ड होता है, बीजेट भी वर्ड होता है, मतलब किसी चीज का होना, कोई एक चीज किसी और चीज को रिजल्ट दे रही है, मतलब to cause to do something, है ना। Bejet is also a term, किसी चीज का होना, that is bejet and that is absolutely right. Brum जैसा कोई वर्ड नहीं होता। There is a word brume, B R U M E, brume होता है जिसका मतलब होता है मिस्ट ऑफ फॉग, है ना। फॉग कह लीजिए, मिस्ट कह लीजिए, इसको हम कहते हैं ब्रूम। तो answer is option number three. देखो जरा सब, B R U M E brume, ठीक। चलो नेक्स्ट देखो जरा और बताइए इसका आंसर एक सेकंड के अंदर सब लोग देखें। प्रोस, पोजी, आदियु, आदियु या फिर एसेंडर, ठीक है।
बिल्कुल सही पहचाना है आप लोगों ने, वेरी गुड। ऐसा कोई वर्ड नहीं होता, हम पोजी बोलते हैं बट इसको बोलते हैं पोजी। इसका मतलब क्या होता है? पोएम होता है, पोजी इट्स पोएम। ठीक, चले आगे, लेट्स गो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टू बी इन सेवेंथ हेवन, क्या मतलब होता है सेवेंथ हेवन में होने का? कौन बताएगा मुझे कि भाई आज तो अपना भाई सातवें आसमान पे है, आज तो अपना भाई सातवें आसमान पे है। भाई सातवें आसमान पे कब होता है? Extremely happy is absolutely right. जब वो बहुत खुश है मतलब वो सातवें आसमान पे है। Exactly, to be extremely happy, बिल्कुल सही है। ठीक, यस यस यस, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, येलो जर्नलिज्म, ये क्या होती है? येलो जर्नलिज्म जल्दी से बताइए। येलो जर्नलिज्म, अच्छा ठीक है, ओपिनियन, अच्छा मतलब ऐसी राइटिंग्स, ऐसे लेख न्यूज़पेपर वगैरह में जो लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए इस्तेमाल होते हैं, है ना, उनके अंदर एक्सट्रीम फीलिंग्स जगाने के लिए इस्तेमाल होते हैं, such writings are called yellow journalism. ठीक है, तो आंसर हो जाएगा writings in newspaper that try to influence people's opinion by using strong language and false information. ठीक है, अक्सर नेगेटिव सेंस में लोगों को इन्फ्लुएंस करने के लिए यूज किया जाता है येलो जर्नलिज्म। फिर सुनिएगा, turn a blind eye upon something, क्या मतलब होता है टर्न अ ब्लाइंड आई? बहुत ही सही है, turn deaf ear, turn blind eye, क्या मतलब होता है इसका बताइए सब लोग। आप अपनी आँखों के सामने देख रहे हो कुछ गलत हो रहा है, आपने ऐसे मुँह मोड़ा और चले गए, आपने ऐसा प्रिटेंड किया कि आपको तो कुछ दिखा ही नहीं, आपके सामने गलत काम हो रहा है लेकिन आपने मुँह मोड़ा और चले गए। So you turn a blind eye upon that thing, आपने एकदम अंधों वाला बिहेव कर लिया उस चीज के सामने, है ना। तो टर्न अ ब्लाइंड आई का मतलब होता है गाइज कि किसी देख, किसी चीज को देख कर भी अनदेखा करना, स्पेशली गलत चीज को, है ना, गलत चीज को देख कर अनदेखा करना इस टर्न अ ब्लाइंड आई, तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, है ना, to choose to ignore behaviour that you know is wrong, option number 4। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें? यस। नेक्स्ट देखिए जरा, अगला क्वेश्चन कह रहा है बाइट योर टंग, बताना जरा, bite your tongue, come on.
जल्दी से, आप कुछ कहने वाले हो but suddenly you bit your tongue, क्या मतलब हुआ? Suddenly you bit your tongue, exactly, कुछ कहने वाले हो बट खुद को रोक लिया, अपनी जीभ काट ली मतलब खुद को रोक लिया। सो बाइट वंस टंग का मतलब जो कहने जा रहे हैं वो कहने से खुद को रोक लेना। जैसे कि आ, किसी के घर आप डिनर पे गए हो, लंच पे गए हो, उसने खाना बनाया है बड़े दिल से और पूछता है कि भाई कैसा खाना बना है, मुंह से एकदम निकलने वाले भैया बहुत बकवास खाना बनाए हो, एकदम से दिमाग खराब हो गया, लेकिन आपने कंट्रोल कर लिया, अच्छा खाना था यार, वाह मजा आ गई। So this is called biting your tongue, है ना। uh, तो क्या है, stop yourself from saying something because it would be better not to, option number one. ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। Fair and square, fair and square, answer बताइए जरा, आंसर दीजिए जल्दी जल्दी सब लोग। ऐसा एक बार हुआ था कि हम लोग मतलब किसी एक फ्रेंड के घर पे कुछ था इवेंट, शायद बर्थडे, बचपन के, थोड़ा बचपन नहीं, एक दो साल पहले की बेसिकली बात है। हम लोग बैठे सारे फ्रेंड्स खाना खा रहे थे और <laughs> मेरी एक फ्रेंड वो खीर बना के लाई, उसने सर्व किया और एक फ्रेंड से पूछती कैसी बनी खीर, क्या क्या बवासीर बनाई हो यार, पीछे उसकी मम्मी सुन रही है बेटा हमने बनाई है, और क्या ही बोले, खैर इसलिए कम बोलना चाहिए, you should bite your tongue often, है ना, उल्टी सीधी चीजें बोलने से अच्छा है फेयर एंड स्क्वायर, मतलब बिल्कुल सटीक चीज, बिल्कुल फेयर चीज, जहां पर कोई अन्याय ना हो रहा हो, कुछ गलत ना हो रहा हो, वो चीज होती है फेयर एंड स्क्वायर, बिल्कुल ऑनेस्ट, बिल्कुल सही चीज, सटीक चीज। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, ऑनेस्ट वे। ठीक, यस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंसर बताइएगा, फाइट टूथ एंड नेल, क्या मतलब होता है इसका? फाइट टूथ एंड नेल, जल्दी जल्दी से। अच्छा ठीक है, इतनी भयानक लड़ाई कर रहे हो कि मतलब एकदम बाल नोचे ले रहे हो, नाखून मार रहे हो, दांतों से काट ले रहे हो, तो आप मतलब कैसी लड़ाई कर रहे होगे? If you are fighting tooth and nail, आप दांत से काट भी रहे हो, आप नेल भी उसको मार रहे हो, मतलब you are fighting very ferociously, है ना। क्या हो जाएगा, आप किसी से बहुत बुरी तरीके से लड़ रहे हो, है ना। You are attack somewhere lot of force, नहीं नहीं ये नहीं तो ज्यादा लिटरल हो जाएगा, नहीं, तो try very hard to achieve something, मतलब पूरी ताकत लगा देना, पूरा जोर लगा देना किसी चीज के लिए, इसको हम बोलते हैं क्या, to fight tooth and nail, पूरी ताकत लगा देना किसी चीज के लिए, ठीक है। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखना और आंसर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है jack of all trades, a jack of all trades कौन होता है ये बंदा या बंदी?
बताइए जल्दी जल्दी से। गाइज अगर आप लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हो ना, आई होप आप लोग को पता होगा एसएससी का सिलेबस इज सेम फॉर इंग्लिश। अगर आप लोग वेट कर रहे हो बैठकर कि सीएचएसएल का जब नोटिफिकेशन आएगा, एक क्लास पे सीएचएसएल लिखा होगा, हम तभी पढ़ाई शुरू करेंगे। बेटा समय कब निकल जाएगा पता नहीं चलेगा, ठीक है, क्योंकि सिलेबस सेम है तो हर वोकेबलरी और हर ग्रामर की क्लास को करना शुरू कर दीजिए अगर सीएचएसएल क्लियर करना है इस बारी तो, ठीक है, वरना इंतजार तो करते ही रह जाओगे कि बोर्ड जब तक थंबनेल पे सीएचएसएल नहीं लिखा होगा हम क्लास नहीं करेंगे। देखिए जैक ऑफ ऑल ट्रेड मतलब बंदे को सब आता है, है ना, वो सब में अच्छा है। He has a lot of skills, he has so many skills, someone who has many skills, बस इसी को हम कहते हैं jack of all trades. Option number 1। कोई दिक्कत, परेशानी, कष्ट, पीड़ा, दुख, ठीक, यस। वन वर्ड पूछ रहा है, large deep metal pot use for cooking over an open fire. बताइए जरा जल्दी जल्दी से, क्या हो जाएगा सही जवाब? बैरल, स्किलेट, केटल या फिर कोल्ड्रन? जल्दी से बताइए। हम्म, बेसिकली कढ़ाई की बात करी जा रही है, कढ़ाई, कढ़ाई होती है ना ये, इट्स कॉल्ड्रन, ओपन फायर पे पढ़ा पकाई जाती है, चीजें फ्राई करी जाती हैं, है ना। बैरल क्या होता है? इस टाइप के सिलेंड्रिकल कंटेनर्स होते हैं जिसके अंदर ऑयल वगैरह या अल्कोहल वगैरह रखी जाती है, है ना, इस टाइप के होते हैं बैरल्स, ठीक। फिर स्किलेट क्या होती है, कोई मुझे बताएगा स्किलेट क्या होता है और केटल क्या होती है? Anybody? Skillet basically pot type का होता है, लंबे से हैंडल वाला, है ना, स्किलेट होता है जहां तक। और केटल केतली, चाय वगैरह जिसमें छानते हो, ठीक है। क्या स्टेटमेंट बनाया है Dharmpreet, you just won my heart. चलिए आंसर बताइए। An arrangement of flowers that is usually given as a present, just a baby question. Answer दीजिए फटाफट से। यस, एक दूसरे से पहले आंसर देने की कोशिश किया करो यार, ये कंपटीशन वाली फीलिंग क्यों नहीं है आप लोगों के अंदर? बुके कहते हैं, हाँ जी। गार्लैंड और रेथ और बंडल किसको कहते हैं जरा बताओगे? गार्लैंड किसको कहते हैं? गार्लैंड वो होते हैं फ्लावर्स, मतलब जो सर्कुलर शेप में मतलब होते हैं, सजाए जाते हैं, सजाने के लिए गार्लैंड यूज करे जाते हैं, ठीक है। रेथ इस्तेमाल होता है, ये भी सजाने के लिए होता है या तो किसी की ग्रेव पर भी रखने के लिए होता है, ठीक है, रेथ। और बंडल, बंडल आप सबको पता है, झुंड, बंडल, ठीक। नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन कहता है an enclosure to keep the birds in, stable, sanctuary, apiary, aviary. इसका गलत आंसर दिया तो फिर डंडा रखा है मेरे पास, जल्दी से बताइए।
हाँ जी लेते हैं, लेते हैं, चिंता मत करिए आदित्य, चिंता मत करिए, हम लेंगे फ्रेजल वर्ब की class. A V R E, A P R E में अभी भी कंफ्यूजन तो नहीं है? A V R E is for birds, A P R E is for bees, ठीक है। A V R E is for, अरे यार ऐसा नहीं करो, A V R E is for birds, A P R E is for bees. Sanctuary जहां पे मतलब प्रोटेक्शन मिलता है एनिमल्स को, है ना, एनिमल्स रखे जाते हैं, उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, और स्टेबल होता है घोड़ों के लिए, हॉर्सेस के लिए, ठीक। चले लेट्स गो। अच्छा गाइस, पता है कि आज सैटरडे है, याद है आज कौन सा दिन है? शनिवार, सैटरडे। और, और क्या अब बोलोगे मैम शनिवार रात ही मुझे नींद नहीं आती, भक्त सैटरडे को मैराथन्स होती हैं, ठीक है। तो साढ़े बारह बजे आपकी मैराथन है और दूसरी मैराथन है रात में दस से बारह, ठीक है। चलिए आंसर बताइए। ओके ओके ओके, देखो जरा, an inscription on a tombstone, इसको हम क्या कहते हैं? एग्जैक्टली, इसको हम बोलते हैं epitaph. Option number two is the right answer. Slab किसी भी चीज का हो सकता है, कोई मेटालिक स्लैब, क्ले स्लैब, है ना, इस टाइप की कोई चीज है वो स्लैब है, ठीक। Glass slab, metallic slab. Pillar सबको पता है, पिलर क्या होता है सबको पता है, खंभा होता है, है ना, सपोर्ट देने के लिए। और बेसिलिका क्या होती है? बड़ी सी बिल्डिंग है, मतलब मतलब रोमन कोर्ट की तरह इस्तेमाल होती है, जहां तक मुझे याद आ रहा है, पहले हमने पढ़ा था, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा। क्वेश्चन कहता है a cylindrical container bulging out in the middle traditionally made for wooden staff for keeping oil, beer, etcetera. Answer बताइए, आंसर दीजिए फटाफट से। बेल, बैरल, बशल या फिर बिन। हम्म, अभी ड्रॉ किया था ना मैंने एक सुंदर सा बैरल, बस वही है, ठीक है, बैरल। ये बेल क्या होता है? बेसिकली इट्स अ झुंड, है ना, बंडल होता है हे या कॉटन का, दैट्स अ बेल। और बशल का मतलब पत कौन मुझे बताएगा? What's the meaning of bushel? कोई बताएगा जरा, मैं भूल रही हूँ बशल का मीनिंग। और बिन का मतलब तो चलो सबको पता है, डब्बा होता है, वो किसी भी काम के कुछ रखने के काम आ सकता है, अगर कूड़ा फेंक रहे हो तो डस्टबिन कहलाता है। बशल क्या होता है बताएंगे जरा, हम पूछ रहे हैं आपसे, हमको बताओ बशल क्या है। जहां तक मेजरिंग कैपेसिटी होती है, है ना, कैपेसिटी होती है बेसिकली लिक्विड्स वगैरह को नापने की, लेकिन उसमें कितने लीटर्स होते हैं ये आप लोग मुझे बताओगे। एक बशल में कितने लीटर्स होते हैं ये आप लोग मुझे बताएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज अप। क्वेश्चन कह रहा है क्या, देखिए और जरा जल्दी से बताइए। इलेक्शन वाले पढ़ने नहीं दे रहे हैं, क्या किया जाए यार।
आंसर बताइए। ये बंदा कौन है जो मैप्स बनाता है? कोरियोग्राफर, कार्टोग्राफर, लेक्सिकोग्राफर, कैलीग्राफर। ये सारे के सारे स्टेटमेंट बेहद इंपॉर्टेंट है आपके लिए। कोरियोग्राफर होता है जो डांस सिखाता है, कार्टोग्राफर होता है जो मैप बनाता है, लेक्सिकोग्राफर होता है जो लिखता है डिक्शनरी, और कैलीग्राफर होता है जिसकी हैंडराइटिंग, मुझे तो लग रहा है मैं कोई पोएम गा रही हूँ, कैलीग्राफर होता है जिसकी हैंडराइटिंग बड़ी अच्छी होती है, गुड हैंडराइटिंग, ऐसे मेरी जैसे है ना, जिसकी हैंडराइटिंग सुंदर है वो कैलीग्राफर है। डन, ठीक, यस। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखिए और आंसर बताइए। One who keeps absenting himself, stoic, eligible, truant या फिर डांडी। कौन देगा सही जवाब? फटाफट से देखें जरा। हम्म, चलो, ट्रूएंट, ओके ओके ओके, ये वो लड़का है, वो बच्चा है जो खुद को गायब करता रहता है, ये गोला देने का बड़ा शौकीन है। स्कूल से गोला देगा, कॉलेज से गोला देगा, कोचिंग से बंक करेगा। ये बंदा कौन होता है? It's he is a truant, ठीक है। ये गोला देने का एक्सपर्ट है, खुद गोला देगा और अपने फ्रेंड्स को भी मोटिवेट करेगा, भाई गोला मारते चलो यार मोमोज खा के आते हैं, है ना। अबे यार शर्मा कोचिंग की लड़कियाँ बड़ी सुंदर हैं, चलो देख कर आते हैं, अपनी कोचिंग से गोला दे दिया। तो this guy is a truant, ठीक। स्टोइक कौन होता है? स्टोइक वो पर्सन होता है जो खुशी में बहुत खुश नहीं हो रहा है, जब गम है तो दुखी नहीं होता है। मतलब basically this person hides feelings, उसकी फीलिंग्स कभी बाहर निकल कर नहीं आती हैं, ये स्टोइक है। एलिजिबल कोई ऐसी चीज जो आपको समझ में नहीं आ रही है, ठीक है। और डांडी मतलब स्टाइलिश पर्सन, स्टाइलिश मैन, ठीक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर बताइएगा। Place for the collection of dried plants, answer दीजिए जल्दी जल्दी। देखिए जरा। नहीं यार हम बिल्कुल भी बता रहे हैं मैम इतना एटीट्यूड क्यों दिखाती हो बेटा, क्या करें, रहा नहीं जाता है इसलिए दिखा देते हैं। बाहर से निकल निकल कर आता है मेरा एटीट्यूड अंदर से, तो वो दिखा देते हैं, क्या करें। Herbarium, a place for the collection of dried plants. Aquarium, museum, herbarium या फिर flora. What's the right answer?
जहां पर ड्राइड प्लांट्स रखे जाते हैं, सूखे हुए पेड़ रखे जाते हैं, है ना, हाँ जी, कलेक्शन किया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? अक्वेरियम सबको पता है, फिशेस हो, फिश, फिशेस बोल रही हूँ, फिश होती हैं और अक्वेटिक प्लांट्स होते हैं तो वो अक्वेरियम होता है। म्यूजियम में आर्टिफैक्ट्स वगैरह पुरानी चीजें रखी जाती हैं, एंटीक चीजें रखी जाती हैं, वो म्यूजियम है। फ्लोरा, किसी स्पेसिफिक एरिया के जो प्लांट्स हैं वो फ्लोरा है, और हर्बेरियम होता है जहां पर सूखे प्लांट्स को प्रिजर्व करके रखा जाता है। ठीक है, चलें आगे, लेट्स गो। अगला सवाल है आपके पास टू कट कॉर्नर्स। इतना कॉमन, स्टेनोग्राफर में पता चला, रियलाइज हुआ मेरे ईडियम्स की इंपॉर्टेंस, है ना, क्यों मैं ईडियम्स इतनी बार ये वाले करवाती हूं, पता चला कि नहीं? अच्छा गाइज, मैं तो आज बताना ही भूल गई, guys you all have to fill the form as well. Form fill कर दिया आज आप लोगों ने, एवरीवन। सो गाइज, द हिंदू की एक खास बात अब ये है कि द हिंदू न्यूज़ पे, मतलब द हिंदू वाले सेशन में हर एक स्टूडेंट को, एक लकी विनर को हर दिन मिलने वाली है एक फ्री सुपर कोचिंग। यस, इस फ्री सुपर कोचिंग को जीतने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ सेशन को एंड तक देखना है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है, पहला ही लिंक है, उस फॉर्म को फिल कर देना है। ठीक है, सो जितने लोग यहाँ पर हो अभी फॉर्म को फिल कर दीजिएगा और सेशन के एंड में मैं उस लकी विनर का नाम अनाउंस कर दूंगी। ठीक है, चलिए फिर आंसर बताइए। मतलब लोग पैसे बचाकर काम को गलत तरीके, गल, गंदी तरीके से करते हैं। ठीक है, काम को गंदी तरीके से जो इंसान करे, that person cuts corner badly and cheaply, पैसे बचाने के चक्कर में। ठीक है, चले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है फॉर्म का, पहला ही लिंक है जहां तक। Hit the nail on the head, answer बताइए, आंसर बताइए जल्दी जल्दी, एक्यूरेटली होना चाहिए, सोच लो एक बार। Hit the nail on the head मतलब जिस चीज की जरूरत है एग्जैक्टली वही चीज बोलना, एग्जैक्टली वही चीज कर देना, that is hitting the nail on the head. तीर निशाने पे लगना, है ना, तीर निशाने पे लग जाना, to be accurately right about something. बोले बोला था ना ऐसा ही होगा, मतलब आपका तीर बिल्कुल निशाने पे लगा है, आपने बिल्कुल सही चीज कही थी। ऑप्शन नंबर वन, है ना। Yes yes yes, next question देखो जरा। अगला सवाल कह रहा है you will face the music for deliberately reporting inflated sales number. आप पूरा स्टेटमेंट पढ़ो, स्टेटमेंट में जो भी ईडियम है उसका मीनिंग बताएंगे आप लोग जल्दी से।
नाइस स्टेटमेंट विकास। देखो जरा स्टेटमेंट में कौन सा ईडियम है, स्टेटमेंट क्या है, मतलब स्टेटमेंट में ईडियम क्या है पहले तो ये बताइए। स्टेटमेंट में ईडियम है टू फेस द म्यूजिक, और फेस द म्यूजिक का मतलब होता है अपने कर्मों का फल भुगतना, है ना, टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस, अपने कर्मों का फल भुगतना, क्रिटिसाइज किए जाना, कॉन्सिक्वेंसेस फेस करना, to be criticised, option number 3, to be criticised. Clear है? चलो आगे, लेट्स गो। नेक्स्ट क्वेश्चन जरा देखिए। क्वेश्चन कह रहा है makeshift, defeat, acting as an interim and temporary measure to get the worst out of something, exactly, talk exclusively about one's business or professional affairs. Makeshift का मतलब क्या होता है? लखनऊ में भी विंटर सीजन आ गया क्या है रोहित? थोड़ा बहुत आ गया है यार। टेम्पररी, इंटरिम, सोच लीजिए, सोच के आंसर देना। Makeshift, acting as a temporary measure, बिल्कुल सही है। टेम्पररली किसी चीज का सोल्यूशन या किसी चीज की तरह यूज करना, दैट इज मेकशिफ्ट, है ना। So option number 2 is clearly the right answer, बिल्कुल सही है। ठीक है, नेक्स्ट देखो जरा, क्वेश्चन कह रहा है which can not be rubbed off. बताओ, समझ के आंसर देना है सबको फटाफट से, और सेशन को हम लाइक करने को नहीं बोलेंगे तो नहीं करोगे क्या? Just go and click on the like button already guys. समझ में आ रहे हैं वर्ड्स? अच्छे समझ में अच्छे तरीके से आ रहे हैं ना? बताइए। रब्ड ऑफ का मतलब जिस चीज को मिटाया ना जा सके, है ना, ऐसी चीज जिसको मिटा नहीं पा रहे हो वो चीज कहलाती है indelible. So option number 3 indelible. Confuse मत होना इनडेलिबल और इनएडिबल में। इनएडिबल का मतलब है जो चीज खाई नहीं जा सके, खाने योग्य ना हो। इनकम्पैटिबल दो चीजों में आपस में सामंजस्य नहीं बैठ रहा है, है ना, एक दूसरे के एक दूसरे से बहुत अलग हैं तो वो इनकम्पैटिबल होती हैं। और इनक्रेडिबल का मतलब अमेजिंग, इतना खूबसूरत, इतना अच्छा है कोई चीज कि आपको भरोसा नहीं हो रहा है, तो इनक्रेडिबल होती है वो चीज। ठीक, नेक्स्ट देखिए जरा, क्वेश्चन कहता है arrangement of flowers that is, फिर से वही रिपीट कर दिया, क्या कहते हैं इसको? बुके कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, टेबल और flat surface where offerings are made to a deity. अब बताइए इसका आंसर। एक ऐसा फ्लैट सरफेस जहां पर, अच्छा पहले आप आंसर बताओ फिर मैं बताऊंगी। एग्जाम्स के ईडियम एंड फ्रेजेस किसी बुक में नहीं मिलते, मेरी क्लास होती किस लिए है? तभी तो मेरी क्लास है। अगर हर चीज़ आपको किताब से ही मिल जाए, किताब से ही एग्जाम क्लियर हो जाए, तो यहाँ पे हम अपने टाइम आपके लिए क्यों दें इतना?
है ना। चलिए बताइए। It's altar, it's not alter, T E R मत बोलो, it's A L T A R, it's altar. Altar होती है वो फ्लाइट फ्लैट, है ना, जहां पे भगवान के लिए ऑफरिंग्स रखी जाती हैं। डीटी क्या, भगवान, भगवान के लिए ऑफरिंग्स रखी जाती हैं, ऑल्टर कहलाता है ये। ठीक, चले नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल जरा देखना, सेनेटोरियम क्या होता है पहले, अच्छा हमको ये बताइए सेनेटोरियम क्या होता है? एक ऐसा हॉस्पिटल जहां पे ऐसे पेशेंट्स रखे जाते हैं बहुत लंबी समय से जो बीमार हैं, है ना, ऐसे पेशेंट्स को सेनेटोरियम में रखा जाता है। प्यू का मतलब क्या होता है? बेसिकली एक बेंच होती है जिसके पीछे बैक रेस्ट भी होता है, दैट्स अ प्यू। ठीक, चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। अरे नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंथेटिक, आंसर बताइए। पहले वाला क्वेश्चन रिपीट करने की जरूरत ही नहीं है श्रेष्ठ, आप खुद अपना कर्सर बैक कर लीजिए, बैक चले जाओगे। आंसर बताइए। सिंथेटिक का सिनोनिम पूछ रहा है। सिंथेटिक का मतलब होता है नकली, नकली। ठीक, आर्टिफिशियल का मतलब क्या है? आर्टिफिशियल का मतलब भी नकली होता है। सुपरफिशियल का मतलब ऊपर ऊपर की चीज, सुपरफिशियल है, something that is not very deep, है ना। शोवी का मतलब दिखावे, दिखावटी चीज, और डाउटफुल का मतलब जिस पे आपको डाउट हो। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, यस। अगला क्वेश्चन देखो जरा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है grapple, intend, release, grasp, love. क्या होगा आंसर? सिनोनिम एंटोनिम नहीं आते तो हर दिन यहाँ पर पढ़ना शुरू करिए, ठीक है। डेली बेसिस पे जब आप एंटोनिम सिनोनिम्स को पढ़ोगे, मतलब जो आपके एग्जाम में आते हैं, तो आपके दिमाग में बैठना शुरू हो जाएंगे। बताओ सब लोग। हम्म, चलो देख लिया, ठीक है। अब सुनो, ग्रेपल का पहली चीज तो मतलब क्या होता है? किसी चीज को मतलब क्या करना, पकड़े रखना, रिटेन करके रखना, होल्ड करके रखना, दैट इज ग्रेपल, ठीक है। और आपसे सिनोनिम पूछ रहा है तो ये तो इसका एंटोनिम हो गया। इंटेंड का मतलब होता है आपको मतलब कुछ करने का इरादा है, दैट इज इंटेंड, है ना। और ग्रास्प का मतलब भी होता है पकड़ना। So option number three is the right answer. ठीक, चलो नेक्स्ट देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है we did not know how to tell Amanda that her sister had dash dash.
जल्दी से। Passed away, passed out, passed up, pass over. मतलब ऐसी क्या न्यूज होगी जो अमांडा को बताने की हिम्मत नहीं है? हम्म, अब दो वर्ड्स आपको लग सकते हैं यहाँ पे सूटेबल, पास आउट और पास अवे। पास आउट का मतलब होता है बेहोश हो जाना, लेकिन बेहोश हो जाना इतनी खतरनाक बात नहीं है कि आप सामने वाले को बताने की हिम्मत ना करो, लेकिन किसी की डेथ होना इतना खतरनाक होता है, ठीक है। So passed away option number one. Passed away means death हो जाना, ठीक है। नेक्स्ट देखो जरा, नेक्स्ट कह रहा है फॉलो योर नोज। क्या मतलब होता है टू फॉलो योर नोज का, बताइए। आपको किसी से क्या कहना हो जो आप बोल सकते हो फॉलो योर नोज, बताइए। एग्जैक्टली एग्जैक्टली। किसी से बोलना हो कि भैया एकदम सीधे चले जाओ, बोलते ना नाक की सीध में चले जाओ, गो स्ट्रेट, बिल्कुल सीधे जाने को बोला जाता है to follow your nose, go straight, ठीक है, एग्जैक्टली। नेक्स्ट देखें क्वेश्चन, नेक्स्ट देखो क्या कहता है, अबाउंड, ब्लेस, डिस्करेज, रेस्ट या फिर लैक। आंसर दीजिए जल्दी जल्दी से। हम्म, ब्लेस, डिस्करेज, रेस्ट या फिर लैक। लैक होना चाहिए। पहले तो अबाउंड का मतलब क्या होता है? If something is is present in large numbers, खूब सारा कोई चीज है, है ना, प्रेजेंट इन लार्ज नंबर्स, तो वो चीज क्या है, अबाउंड है। और आपको एंटोनिम देना है ना, तो लैक का मतलब कमी होता है, सीधे सीधे आंसर हो जाएगा लैक, ऑप्शन नंबर फोर। बाकी सारे वर्ड्स तो इजी हैं, है ना, सिंपल है। नेक्स्ट देखना जरा, क्वेश्चन कह रहा है confederate, cluster, confuse, disband, wander. क्या आंसर होगा बताइए जरा जल्दी से। यार टकला भैया लड़ाई मत करिए कमेंट सेक्शन में, आंसर बताइए। लेट्स सी। कन्फेडरेट, अगर लोग मतलब एक पैक्ट से या फिर एक ट्रीटी से, किसी संधि से जुड़े हुए हैं, या किसी कोई मतलब कोई भी समझौता, कोई भी संधि, ट्रीटी, इससे रिलेटेड कन्फेडरेट होता है। एंड आपसे इसका उल्टा पूछ रहा है, एंटोनिम पूछ रहा है, संधि से जुड़ा होना कन्फेडरेट है, और इसका उल्टा अगर पूछ रहा है तो डिसबैंड। डिसबैंड का मतलब होता है चीजें आपस में बिखर गई हैं, अलग हो गई हैं, है ना। So yes, the right answer is disband. बाकी सारे वैंडर का मतलब भटकना, क्लस्टर का मतलब इकट्ठा होना, क्लस्टर होना, ठीक है, और कंफ्यूज, कंफ्यूज का मतलब तो पता ही है यार।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो जरा, कहता है आपसे क्या, देखिए और झट से आंसर दीजिए। गाइस सेशन के एंड तक रहना है आपको, if you want to be a lucky member today. अगर आप भी जीतना चाहते हैं फ्री में सुपर कोचिंग तो ठीक है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ फॉर्म फिल करना है और सेशन को एंड तक देखना है। आप एलिजिबल हो जाएंगे फ्री सुपर कोचिंग के लिए। हर दिन एक लकी विनर का नाम यहाँ पे मैं अनाउंस करने वाली हूँ। बताइए, घर में जब टेम्परेचर मतलब वोल्टेज वगैरह को घटाया बढ़ाया जाता है, घर में नहीं, बेसिकली घरों में नहीं यूज़ होती है, बेसिकली जहाँ को जहाँ पर भी इंडस्ट्रीज वगैरह में जहाँ पे भी ज़रूरत होती है, वोल्टेज को घटाने बढ़ाने के लिए जो चीज़ यूज़ होती है वो क्या कहलाती है? वो चीज़ ट्रांसफॉर्मर कहलाती है। ठीक है, वो चीज़ ट्रांसफॉर्मर कहलाती है। ट्रांसलेट का मतलब एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में चेंज करना कि लोगों को समझ में आए। ट्रांसपेरेंट जिसके आर पार साफ साफ दिख रहा है, और ट्रांसलूसेंट जिसके आर पार धुंधला दिख रहा है, वो चीज़ ट्रांसलूसेंट होती है। लकी ड्रॉ से चूज होता है लकी विनर। ठीक, चलिए अब जो क्वेश्चन मैं आपको देने जा रही हूँ वो क्वेश्चन आपका लकी ड्रॉ, लकी ड्रॉ कह रही हूँ, वो क्वेश्चन आपका असाइनमेंट है, और असाइनमेंट क्वेश्चन के बाद हम चलेंगे the Hindu editorial के ऊपर। ठीक है, सो ये है आपका असाइनमेंट। आपको हर एक वर्ड की मीनिंग बतानी है मुझे, आंसर के साथ साथ हर एक वर्ड का मीनिंग बताना है in the comment box session over होने के बाद। ठीक है, जो ऑफलाइन कमेंट बॉक्स आता है ना वहां पे इसका आंसर आपको देना है, यहां पर नहीं। ठीक, चलिए चलिए अब हम चलेंगे the Hindu editorial की तरफ। तो एक बार सबसे पहले जो लोग बाद में आए हैं और सेशन को अब तक लाइक नहीं किया है, जरा एक बार सेशन को लाइक करिए सारे के सारे, फिर हम चलते हैं हिंदू एडिटोरियल की तरफ। कम ऑन पीपल, सबने सेशन को लाइक कर दिया? चलिए ठीक, okay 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 okay, क्या बात है। ठीक है, हम यार फुटबॉल देखते नहीं है दरअसल, तो फीफा के ऊपर है इस बार, लेकिन उससे पहले कुछ हम नए वर्ड्स यहाँ पर सीख लें जो द हिंदू में आए हैं आज। ठीक है, सबसे पहले सबसे पहला यहाँ पर एक वर्ड देखूं जरा कौन सा आया है, W R E S T rest. ध्यान से देखिएगा, there is a word rest. Rest का W R E S T है, आर ई एस टी वाला रेस्ट नहीं है। रेस्ट का मतलब होता है रेस्ट का मतलब होता है किसी चीज़ को आप बहुत ही मुश्किल से हासिल कर रहे हो। If you are having getting something that is with difficulty, with great difficulty, this is called wresting that thing. It's a verb, ठीक है, वर्ब की तरह यूज होता है ये। हम्म, नेक्स्ट देखना, perspicacious. The term is perspicacious, और perspicacious एक एडजेक्टिव है। ये जो आई ओ यू एस वाले वर्ड्स होते हैं ना, ये एडजेक्टिव होते हैं अक्सर, है ना। Perspicacious बहुत ही वाइस, बुद्धिमान इंसान, है ना। बुद्धिमान पर्सन जो होता है, इंटेलिजेंट पर्सन जो होता है, वो perspicacious होता है। समझ में ये बात आई? ठीक है, स्टेटमेंट में किस तरीके से यूज करोगे, आ, आ, उसकी एडजेक्टिव की तरह ही यूज करना है इसको, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन होता है आपका स्प्लर्जी। स्प्लर्जी एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है इसे बहुत दिखावटी, जो इंसान खूब दिखावट दिखावट करता है, है ना, दिखावटी इंसान, शो ऑफ करने वाला बंदा जो होता है वो स्प्लर्जी कहलाता है, और एडजेक्टिव की तरह ही इसको भी आप यूज करोगे, ठीक है। बहुत बातें करते हो यार, मतलब मैं कह रही हूँ स्टेटमेंट बनाओ यार, मुझे नहीं पता आप लोग की एज कम से कम अट्ठारह से तो प्लस ज़्यादा होगी जहाँ तक मुझे लग रहा है, है कि नहीं? अट्ठारह से ज़्यादा है एज, और मुश्किल से मुझे दो तीन लोग यहाँ पर दिख रहे हैं, चार पांच कह लो, जो स्टेटमेंट फ्रेम कर रहे हैं।
Others of Ghana. You'll need to unlock your iPhone first.
अरे यार तुमको क्या हो गया? ठीक है, तो आप में से इतने सारे लोग हो, चार पांच लोग स्टेटमेंट बना रहे हैं, बाकी लोग अलग खुराफात में लगे हैं। तो यार इतने बड़े अगर हो गए हो तो अपने एग्जाम के लिए थोड़ा सा सीरियस भी हो जाओ। हाँ, सिलेक्शन दिलवाने में हमारा काम क्या है, हम अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट आपको मेहनत करवा सकते हैं, आपको तैयारी करवा सकते हैं, लेकिन खुद से तैयारी करना आपका काम है। उल्टी सीधी बकवास में पड़े रहोगे तो लाइफ में सक्सेसफुल होगे नहीं, क्योंकि टाइम बहुत तेजी से निकल रहा है। चलिए यहाँ पे गलतियां ढूंढिए, फिर मुझे बताइए इसमें मिस्टेक्स हैं क्या, है ना। एक भी मिस्टेक नहीं हो सकती है और मिस्टेक्स हो भी सकती है। जरा आंसर बताना सारे के सारे जल्दी जल्दी से। Let's see.
नो एरर। अच्छा अब सुनना यार कितना सिंपल है ये वाला। मैंने आप लोग को बताया था नाउन्स में एक वर्ड होता है, देयर इज अ टर्म स्पेक्टिकल, जो कभी भी मतलब, अ, सिंगुलर में नहीं यूज होता, बताया था मैंने आपको। लेकिन देयर आर टू वर्ड्स, एक वर्ड होता है स्पेक्टिकल और एक वर्ड होता है स्पेक्टिकल्स। सुनिएगा ध्यान से, ठीक है। एक टर्म होता है हमारे पास स्पेक्टिकल और एक वर्ड होता है स्पेक्टिकल्स। ये दो अलग-अलग नाउन्स हैं। जो आपका नीचे वाला है ना, इसका मतलब होता है चश्मा, और जो ऊपर वाला नाउन है इसका मतलब होता है तमाशा या फिर नजारा, ठीक है। बोलते हैं कि लोग तमाशा देखने चले आते हैं, so people always come to witness the spectacle. आई बात समझ में? तो यहाँ पे फीफा के नज़ारे की, तमाशे की बात हो रही है। Controversy over the venue notwithstanding, notwithstanding का मतलब बावजूद। तो जो वेन्यू है फीफा का, उस पे जो कंट्रोवर्सी चल रही है उसके बावजूद पूरी दुनिया बस फुटबॉल के तमाशे को देखने के लिए एकदम तैयार है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बताना इसमें कुछ गलती है क्या? इसको रीड तो आप इजीली कर लोगे यार, एक मिनट के अंदर रीड करिए और आंसर बताइए जल्दी से। पूरा रीड जरूर करिएगा, एक से ज़्यादा मिस्टेक हो सकती है तो पिछले पूरा ज़रूर पढ़ लो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक मिस्टेक है पूरे पैसेज में। There might be more than one errors.
डन। चलिए अब सुनना मेरी बात। इंग्लिश में law of parallelism is very important. Law of parallelism बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो कहता है कि आपके टेंसेस थोड़े से बैलेंस्ड होने चाहिए स्टेटमेंट के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे देखना, very few competitions kindle such world wide interest and stirred. Kindle verb की फर्स्ट फॉर्म है और स्टर्ड यहाँ पे वर्ब की सेकेंड और थर्ड फॉर्म है। तो बेसिकली यहाँ पे एक फैक्ट लिखा है कि बहुत ही कम कॉम्पिटिशन्स होते हैं जो वर्ल्ड, पूरी दुनिया को इतना रोमांचित कर देते हैं। ये तो फैक्ट है, और फैक्ट है तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए, और अगर ये सिंपल प्रेजेंट टेंस में है तो यहाँ तो बॉस ये वाली चीज भी प्रेजेंट में होनी चाहिए, and that is why it should be stir and not stirred, ठीक है। स्टर होगा ये, स्टर्ड नहीं होगा। डन। चलिए, So even in this era of round the clock sporting activity, round the clock sporting activity बोले तो कि मतलब 24 घंटे कोई ना कोई स्पोर्ट्स चल ही रहा होता है, वो समय चल रहा है ये, है ना। So the football world cup hold special allure, लेकिन तब भी जो फुटबॉल का वर्ल्ड कप है एक अलग ही अट्रैक्शन होल्ड करता है वो, है ना। Very few competitions kindle, kindle का मतलब जल, आग जलाना, आग जलाना इंथुजियाज्म की, है ना। So very few competitions kindle such world wide interest and stir passion quite like the showpiece event of the most popular sport. Showpiece event होता है जिसमें सबसे ज्यादा लोगों को इंटरेस्ट आए, तो फुटबॉल को एक शोपीस इवेंट कहा गया है। बहुत ही कम ऐसे होते हैं स्पोर्ट्स इवेंट्स जो लोगों के अंदर इतना इंटरेस्ट जगाते हैं, ठीक है। For footballing nerds, footballing nerds किनको कहा गया है? नर्ड्स बेसिकली वो होते हैं जो किसी चीज में बहुत ओवर इन्वॉल्व होते हैं, है ना। If you are over involve in something, आप एक नर्ड हो, ठीक है। तो फुटबॉलिंग जो नर्ड्स हैं, it is the biggest stage to look out, उनके लिए सबसे बड़ा चीज है ये जिसका ये पूरा वेट करते हैं हमेशा से, है ना। For the latest tactical trends, while for the romantics, romantics वो हैं जो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं, ठीक है। Romantics, it is an opportunity to reconnect with their favourite yesterday years star. और जो रोमांटिक्स हैं जो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए देखते हैं, उनके लिए ये बहुत अच्छा मौका है अपने पुराने स्टार से भी, पुरानी टीम से भी मिलने का, जैसे कि डीगो मैराडोना अर्जेंटीना के, पील ब्राजील के, एंड जॉन क्रफ हैं कहाँ के, नीदरलैंड्स के। कुछ फेमस प्लेयर्स हैं जिनका मतलब मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे कोई आइडिया नहीं है इनके नाम का, पहली बार मैंने नाम पढ़ा है, बट स्टिल अगर आप फुटबॉल फैन हो तो आपको ज़रूर पता होगा। ये कुछ प्लेयर्स हैं, फेमस प्लेयर्स हैं जिनको देखने के लिए भी लोग देखते हैं फुटबॉल वगैरह, है ना।
सो गाइज ये था आज की आपकी कहानी। सबसे पहले नाम यहाँ पर अनाउंस कर दिया जाए, लेकिन नाम हम अनाउंस करेंगे उससे पहले सुन लीजिए। ये है टेलीग्राम ग्रुप का नाम जहाँ पे आप लोग को मिलती है पीडीएफ, ठीक है। लकी विनर का नाम मैं अनाउंस करने वाली हूँ, दिल थाम कर बैठिए, बस कुछ सेकंड्स की बात है, ठीक है, जिसको मिलेगी free super coaching. Ananya ma'am testbook पे सारे पीडीएफ्स आपको मिल जाएंगे। जो मेरी नेक्स्ट मैराथन है वो है अभी साढ़े बारह बजे। आज आपकी मैराथन क्लास है साढ़े बारह बजे सीजीएल की, जरूर से आ जाना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ। और दूसरी चीज जो आपके लिए काम की है बॉस, ये फ्लैश सेल सिर्फ आज आखिरी दिन बचा है। फ्लैश, फ्लैश सेल के अंदर अठारह और उन्नीस दो दिन आपको मिल रही थी एसएससी सुपर कोचिंग, पता है कितने की? सिर्फ और सिर्फ बारह सौ छह की, जो यूजुअली आपको मिलती है थर्टीन एट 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 की। आपको जो कोड यूज करना है इसके लिए, बारह सौ की कोचिंग लेने के लिए आपको कोड यूज करना है Ananya, दैट्स माय कोड, ठीक है, मेरा ही नाम इन कैपिटल लेटर्स, आपको हैवी डिस्काउंट मिल जाएगा SSC plus banking plus railway exams के लिए, ठीक है। कॉम्बिनेशन आपको मिल रहा है बारह सौ छह का फॉर थ्री मंथ्स, ठीक है। तो आज के जो हमारे लकी विनर हैं जिनको मिलती है एसएससी की सुपर कोचिंग, उनका नाम मैं अनाउंस कर दूं जरा, जस्ट अ सेकेंड। काफ़ी सारे लोगों ने फॉर्म फिल किया है और लकी ड्रॉ में आज जिनका नाम निकलेगा, देखते हैं आज कौन निकलते हैं, लेट्स सी। सो आज के हमारे जो टॉपर हैं, टॉपर नहीं मतलब जो लकी विनर हैं, पूरा नाम लिखा करिए यार, एक तो आप लोग पूरा नाम नहीं लिखते हो, वो हैं अभिनव गुप्ता। अभिनव गुप्ता आपको मिलता है एसएससी की free super coaching from Testbook. SSC, banking और रेलवे कॉम्बिनेशन है तीनों का, ठीक है। आपको मिलती है तीन महीने की सुपर कोचिंग और ये हर दिन, हर दिन एक लकी विनर को मिलेगा जिसने फॉर्म फिल किया होगा। फॉर्म में अपना असली नाम लिखा करो, ओरिजिनल, एक्सक्यूज मी, ओरिजिनल नाम लिखा करिए, ठीक है। हु इज दिस गाय, यार मैं पर्सनली सबको पहचानती नहीं हूँ, क्योंकि अगर मैं जिसको पर्सनली पहचानूंगी उन्हीं का नाम लूँ तब तो यार चीटिंग हो जाएगी, है ना। तो अब कौन है ये मैं नहीं बता सकती हूँ, लेकिन शीट में इनका नाम है यार, इतना तो मुझे पता है, ठीक है। शीट्स में पूरे नाम मेरे पास यहाँ पर लिस्ट है, ठीक है। तो बस हर दिन मुझे एक नाम निकालना होता है। अब ऐसा भी नहीं हो सकता कि मैं कोई इसमें पार्शियलिटी वगैरह नहीं होती है, बेसिकली देयर इज अ ट्रिक जिसके थ्रू मैं यहाँ पर नाम निकालती हूँ और वो हर दिन यहाँ पर होगा, तो आप भी लकी हो सकते हो किसी भी दिन। तो हर दिन आपको सेशन में आना है, एंड तक सेशन देखना है और यहाँ तक बने रहना है। तो सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं आपसे मिलूंगी फिर से कहाँ पर, साढ़े बारह बजे यहीं पर। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सुपर कोचिंग का लिंक है यार, छह महीने की सुपर कोचिंग बारह सौ में मिल रही है, जो यूजुअली आपको चार हज़ार में मिलती है। जाकर ले लीजिए, कोड यूज कर लीजिएगा Ananya, A N A N Y A. चलिए guys, see you in the next class, till then bye bye, have a great day, thank you.